मुरादबाद के रामदंगा विहार इस्थित सील गुपता आई इंस्टिटूट का इस्थापना दिवस बढ़ी हशो लास के साथ मनाया गया। जुलित कर किया गया। इस अफसर पर रंगरंग कारिक्रम के साथ सभी विध्यार्तियों ने संदेश देनी का काम किया। की तेरवी वर्जगांट मना रही है। इन सालों में सभी का भरपूर योगदान रहा। संस्थान के सभी डॉक्टर्स के साथ हमारे गेट पर खड़े उस गाट का भी हम अभार व्यक्त करते हैं जनोंने हमारे संस्थान को अपनी सिवाएं दी। हमेशा संस्थान समाज सिवा के रूप में समर्पित रहा है उद्देशी यही है कि बेहतर स्वाज सिवाएं हम अपने मुरादबाज शहर को दे सकें। जीते जीते रक्तदान, मरने उपरांत, नेत्रुदान के संदेश को लेकर हम आगे बढ़ रही हैं जिसमें हमें सफलता भी मिल रही है। सियल गुपता आई इंस्टिटूट का ये मकसद है कि हम ऐसे व्यक्तियों की रोश्नी बने जो अंदकार में जीवन बिता रही हैं। इसी मकसद को लेकर हम काम करें हैं। कालकर्म को संबोदत करते हुए शुखा गुपता ने कहा। ऐसे ही हम आयामों को इस्थापित करते हैं। सबसे बड़ा एक्जाम्पल सन 2012 में हमने अपने संस्थान को डॉक्टर अबदुल्गराम जी के करतमलों के द्वारा रास्ट को समर्पित की रखिया था। उसके बाद हमको सन 2015 में इस नेट संस्थान की कम्यूनिटी सर्विसेज के लिए जो उस समय हमारे उत्रप्रदेश के राजपाल थे। उनके द्वारा हमें एक्वाइन एवार्ट से समानित किया गया था। उसके बाद 2016 में फिकीर के द्वारा अब उस समय हटेश उत्तब्रदेश मुख मंत्री थे उनके करकमलों के द्वारा इस नस्थान को सम्मानित किया गया था। फिर 2020 में Lotus Award से, फिर 2020 में हमको फिर एक Award, कौन सा मिला थे Award, क्या नाम था उसका, Community Award का? हैसन शाह तो अभी मिला है, हैसन, 2021 में जो हमारा ये सबसे बड़ा achievement है, ये सिलीकोडी में, WHO के द्वारा, जो एक International NGO है, हमारी Vision 2020, उसके द्वारा एक बार, फिर से पूरे भारत वर्ष में, मुडादाबाद, सियल गुप्ता, नेतिसंस्थान को, Community Service के लिए सम्मानित किया गया है, इस पुरुस्पार को लेने, हमारी Institute की Vice President, Dr. Ashir Khurana, हमारे Outreach के स्टाफ वहां गये थे, और उनको सम्मानित किया गया, ये मेरे लिए बहुत गर्भ की बात है, रादर हम सबके लिए बहुत गर्भ की बात है, कि जो हमने सन 2009 में, अपने आप से एक commitment किया था, उस पे हम आज तक आयम हैं, और मैं उमीद करती हूं कि आ और इसी कड़ी में मैं खहना चाहती हूं कि हमने सन 2009 से 2022 तक 85 गाहों को अंधता मुक्त निवारण किया, जो कि एक बहुत बड़ा achievement है, इसके लिए, और मैं आज इस मौके पर अपने स्वर्गे सशुन जग्दिश परशाद कुपता जी को भी जरूर से अपनी शर्दाशु मनर्फित करती हूं कि जो ये आज नेत्र संस्थान है, वो एक उनकी ही प्रेना के द्वारा संभव हो पाया है, वो जब हम सब अपने घर में फुर्सत के छणों में उनके साथ बैठते थे, तो वो हम लोगों की बीच में सिफ वारता लाग करते थे, कि इस समाज ने, इस में बहुत कुछ दिया है, तो सबसे पहले हमारा करतव है कि हम अपने शेहर को ही सेवाएं दें, तो तुम लोग अगर कुछ भी कारे कभी करो, तो सबसे पहले अपने मुरादाबाद शेहर से ही शुरुआत करना, तो उनके मरनों परान 2005 में हमका स्वर्डवास हुआ, हमके शब्दा सुमन अरपिक करती हूँ और आप सब को आस्वाशन देती हूँ कि जिस प्रकार हम अपने कारे में सबलन हैं, जिस प्रकार हम लगे हुए हैं, यह एंप की जीत नहीं है, यह सीयल गुपता परिवार की अचेरे जीत नहीं है, इसमें मेरा सीयल गुपता नेट्र स हिस्तान के सारे डॉक्टर्स, पहरा मेधिकल स्टाफ और जो जूनियार स्टाफ है, जहें हो मेरे गार्ड हो, हाउसकीपिं हो, कैंटीन हो, ही जहने एवरीवडी उसका इसमें एक डेडिकेशन है, उनका इस कहते हैं, इस यक में हो अपनी आहूती दे रहे हैं